दुनिया के दस सबसे अजीबो गरीब खाने, जिन्हें खाने से पहले आप हजार बार सोचोगे. नमबर दस, सेंचुरी एग, चीन में एक तरह का पकवान बनाया जाता है, जिसे बनाने के लिए काफी पुराने अंडों का इस्तेमाल किया जाता है. इस जिश को सेंचुरी एग कहा जाता है. इसमें इस्तिमाल होने वाले अंडे कई हफ्तों से लेकर कई महीनों तक पुराने हो सकते हैं. ये प्रथा वहां मिंग डाइनेस्टी से समय से चली आ रही है, जिसमें बतक, मुर्गी और बटेर के अंडों को मिटी, राक, नमक, चू के लिए भी काफी लोक प्रिय है. इस शराब को सापों से तयार किया जाता है और इसे स्नेक वाइन कहा जाता है. ये एक तरह की चावल की शराब होती है, जिसे जहरीले सापों के साथ बोतल बंद किया जाता है. साप के खून के कारण इस शराब को एक अच्छा गुलाबी जैसा रंग मिलता है और यह माना जाता है कि इसे पीने से काफी औशधीय फाइदे मिलते हैं। इसे तयार करने के लिए साप को चावल की शराब में महीनों के लिए रख दिया जाता है ताकि उनका जहर पूरी तरह से इस शराब में घुल जाए। शराब में मौजूद इथिनॉल विश को बे असर कर देता है और इसी कारण इसे पीना खतरनाथ नहीं होता। नमबर आठ फ्राइड लोकस यदि आप मैक्सिकन रेस्टोरेंट में हैं और कोई स्नैक ओर्डर करने का निर्णय लेते हैं तो सुनिष्चित करें कि आप खाना शुरू करने से पहले दोबारा जांच लें। कहीं टिड्डे तो नहीं है। जी हाँ, टिड्डे मैक्सिकन शहर ओकसाका में एक पुराना स्नैक टैको फीलिंग है। फ्राइड लोकस को आम तोर पर मिर्च और नमक में भिगो कर खाया जाता है। इन टिड्डों की बड़ी टोकरियां स्थानिय बाजारों में पाई जा सकती है। नमबर साथ, एक्टोबस क्या आपने कभी किसी अजीब जानवर को किसी की खाने की थाली में अपनी जान की भीक मांगते देखा है। ये किसी हौरर फिल्म का सीन लगता है। पर अगर आप दक्षन कोरिया में हैं तो ये एक आम खाना है। विश्वास करना मुश्किल है। इसे नाश्टे के साथ-साथ भोजन के रूप में भी शामिल किया जाता है। उन्हें पैरों वाला पॉपकॉर्ण कहते हैं। पक्षी मुख्यतह लार से अपने घोंसले बनाते हैं। इस पक्षी की लार में कुछ ऐसे अनोखे तत्व मौजूद होते हैं जो घोंसले को रबड जैसी बनावट देते हैं। और इसे मानव द्वारा उपभोग किये जाने वाले सबसे महेंगे पशु उत्पादों में से एक बनाते हैं। दरसल मचली को जिन्दा रखने के पीछे एक खास उद्देश्य होता है। इससे कस्टमर को यह बताने की कोशिश की जाती है कि मचली बिलकुल फ्रेश है। नमबर 3 फ्राइड तरन टुंडला यह आठ पैरों वाली बड़ी मकडी कितनी डरावनी लगती है। किसी के आखों के सामने यह आ जाए तो आदमी टस से मस न हो। लेकिन इन्हें भी फ्राइड करके खाने का रिवाज है। कमबोडिया के स्थानिय लोगों को इसे स्नैक के रूप में खाना बहुत ज्यादा पसंद है। वहाँ के लोगों को टैलेंट इतना पसंद है कि कमबोडिया में एक टाउन का नाम स्पाइडर विला सिर्फ इस कारण से रख दिया गया है क्योंकि वहाँ के लोगों को फ्राइ की हुई मकडी खाना बहुत पसंद है। जापानी लोग सिर्फ मचली नहीं बलकि उसकी आँख खाना बहुत पसंद करते हैं। चाइना में पत्थरों को फ्राइ कर खाया जाता है। इस स्नैक का नाम है सीडियूं। इस डिश में नदी किनारे पड़े चिकने पत्थरों को लहसुन, मिर्च और अन्य मसालों के साथ फ्राइ किया जाता है। पर आपको पत्थर नहीं खाने पड़ते, बलकि उन्हें चूस कर उनका स्वाद लेना होता है और फिर उसे छोड़ दिया जाता है। अब यहां तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।